वेलकम टू सरस्वती क्लासेज आजम बात करेंगे LCM और HCF के पार्ट नमबर टू पर इसे पहले बने पार्ट वन में LCM देखा था कि LCM कैसे निकाला जाता है और LCM के यूज से उसके application जो question आते हैं उसके application based question आते हैं वहाँ LCM का कैसे यूज किया रहता है वो सीखा था और आजम बात करेंगे HCF पर कि HCF का use कहां कहां होता है और कैसे कैसे use होता है तो लगबग total video बनेगे इस पर LCM और HCF पर 4 जिसमें पूरा whole concept समझेंगे LCM का और HCF का और इसके application का use कहां कहां होता है कौन कौन से question इस पर बनते हैं तो आज़े start करते हैं topic LCM और HCF तो मैं दुबार से बता रहा हूँ आपको LCM और HCF क्योंकि last video में मैंने आपको LCM बता दिया था और हलका सा आपको HCF बता या लेकिन दुबार से आपको LCM बता रहा हूँ और HCF में difference बता रहा हूँ कि कहां कहां LCM और HCM में difference होता है अपने को पता है कि यह होता है फेक्टर ठीक है उसके बाद अपने देखा था कि दोनों में डिफ्रेंस बिल्कुल माइनर सा होता है अगर आपको डिफ्रेंस पता चल जाएगा तो आप अराम से कोशन बना सकते हैं डिफ्रेंस क्या था मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि जो LCM होता है वो दी गई संख्याओं से डिवाइड होता है रिमाइंडर जीरो बचता है पूरा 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 डिवाइड होता है और जो HCF है वो दी गई संख्याओं को डिवाइड करता है पूरा पूरा ये पूरा पूरा डिवाइड होता है और ये पूरा पूरा डिवाइड करता है बस इस इसमें से यही एक difference है, अगर आपको यह मालूम पढ़ जाएगा, तो आप बे जिजक दोनों के question बना सकते हैं, अपने example से समझते हैं कि कैसे, मैंने आपको बताया था कि LCM कैसे निकालते हैं, अपने एक example लेते हैं, कि 4 और 6 का LCM, 4 और 6 का LCM, अगर क्या होता है, तो 12 होता है मैंने आपको लास्ट टूड़ी में बताया था कैसे निकालते हैं, आपको पता भी है, तो मैंने कहा था कि LCM होता है, वो दीगी संख्याओं से divide होता है, पूरा पूरा डिवाइड करके देखते हैं, दीगी संख्या कौन से हैं, 4 और 6, तो देखा 4 ती कितने होते हैं 12, और पहले नंबर सिस्टम की वीडियो में की फैक्टर कैसे निकालते हैं, तो फैक्टर क्या होते हैं, कि मतलब किसी भी नंबर के अपने कितने ब्रेक कर सकते हैं, कब कब कहां कहां तक ब्रेक कर सकते हैं, जैसे अपने 6 को ब्रेक करना है, तो कैसे कर सकते हैं, 1 into 2 into 3 में ब्रेक क क्या होगा तो एक तो था हाइजस्ट दूसरा था कॉममंती सा था फेक्टर तो अपने पहले पांच के फेक्टर करते हैं पांच के फेक्टर करें तो एक इंटु पांच होगे एक इंटु दो इंटु पांच होगे एक इंटु दो इंटु पांच होगे तो अब देखें अप बढ़ा भी एक high-rest है कौन सा? 5. तो यहां क्या होगा? 5 हमारा HCF होगा. दोनों में common होना चाहिए, high-rest होना चाहिए और factor होना चाहिए. तो यहां तो एक भी है लेकिन एक से बढ़ा भी कौन है? तो 5. यहां 5 क्या होगा हमारा HCF. एक तरीका तो यह HCF ग्यांद करने का. एक त दिफ्रेंस लेंगे या मतलल अपने तरफेंस लेंगे जो बहुत नस्धीच ऑनके तो नस्धीक क्या रिफ्रेंस ऊगा बहुत नहींлись 2 पानके यह difference होगा या difference से छोटा होगा इतना शोर है या तो वो खुद होगा या उससे छोटा होगा आई ये देखते हैं कुछ question और देखते हैं जैसे आपको बताऊं कि 42 70 और 98 42, 70 और 98 यहाँ आपको एक बात और बता नहीं बूल गया था कि जो difference है अगर अपने को पता कल जाए कि यह difference हमारा HCF है है या नहीं चेक करने का तरीका है तो अपने अपने को पता है कि जो HCF होता है वो दीगी संख्याओं से डिवाइड होता है तो अपने चेक करके के देखेंगे कि 5 और 10 में 5 का पूरा-पूरा डिवाइडेशन जाता है यह तो पूरा-पूरा डिवाइड करता है तो हमारा 5 क्या हुआ हमारा HCF हुआ आगे और कोशनों में कलीर होगा देखते हैं पैते देखता है 42 42 और 28 का difference कितना हुआ बतल किसी neighborhood number का difference लेने है कि नहीं भी 28 चेक करेंगे कि 28 इन संख्याओं को सभी को divide करता है पूरा-पूरा यदि सभी संख्याओं को divide करता है तो वो इसका HCF होगा नहीं तो आगी process चलाएंगे तो इतना तो sure हो जाएगा difference या तो 28 होगा या उससे छोटा होगा तो अपने चेक करके देखते हैं यदि एक भी संख्याओं से यह divide नहीं करता तो वो क्या होगा एक भी संख्याओं को यदि divide नहीं करता तो इसका HCF नहीं होगा यदि मैं 98 में 28 का divide करता हूँ तो देखता हूँ कि यह पूरा-पूरा divider नहीं करता, तो यह हमारा 28 हमारा क्या हुआ, SCF नहीं हुआ, आगे अपने इसको break करेंगे तो break करेंगे तो break कैसे कर सकते हैं 2 into 14 में break कर सकते हैं 2 into 14 में break किया तो क्या हुआ, 28 को 2 into 14 में break कर दिया, अब देखो 2 तो सभी का क्या होगा इतना तो शूर है कि दो में तो सभी का डिवाइड जाएगा लेकिन अपने को क्या चाहिए HCF क्याता है Highest Common Factor होना चाहिए अब मैं 14 का डिवाइड करके देखता हूँ 14 का डिवाइड करके देखता हूँ 14 का बिवाइड जा रहा है यह कितना होगा आगे देखते हैं आप आईए तो अपने क्या करेंगे पहले minimum difference निकालेंगे minimum difference निकाला तो क्या हुआ 42 और 68 का difference निकाला तो कितना है यह आया 6 और यह कितना है 2 I think कुछ mistake होई है अपने में क्योंकि पूरा पूरा यह 63 माल लो तो अपने को इन दोनों का difference निकालेंगे इन दोनों का difference कितना है 21 अब मैंने कहा था या तो HCF क्या होगा minimum difference होगा या उससे क्या होगा छोटा इतना तो अपने को sure है अब चेक करने का तरीका देखो क्या होगा कहता है कि किसी एक भी संख्या में यदि 21 का पूरा-पूरा डिवाइड नहीं दाता तो वो HCF नहीं होगा तो अपने 140 से चेक करते हैं 25 एकसो पांच, 26 एकसो चबी, 27 एकसो चबी, 27 एकसो चन्तालिस 21 पे पूरा-पूरा नहीं गया, तो 21 हमारा क्या हुआ? 21 को क्या करेंगे अपने, ब्रेक करेंगे किसमें ब्रेक करेंगे? वो अपने पॉलिनोमियल से ब्रेक करते हैं कि अब 3 into 7 लिखता हूँ, 21 को, लिख सकता हूँ अब दूसरा और तरीका है चेक करने का, कि क्या हम ब्रेक सही करने है यह गलत कर रहे हैं, तो ब्रेक में अपने 7 आ रहा है, तो 3 आ रहा है इतना मतलब 3 तो हमारा आंसर नहीं होगा, तो हमारा आंसर क्या होगा? 7, 7 का डिवाइड करके देख ले हो, यह पूरा-पूरा डिवाइड किया 6 पर, अगर 63 की बात करूँ तो 9 पर पूरा-पूरा डिवाइड किया, यह यह दि 140 की बात करूँ तो 20 पर पूरा-पूरा डिवाइड किया, ब्रेक करने का भी तरीका अपने को बाइड अप्शन चाड़ना है अपने को संख्या डोननी है कोई नंबर जो इसको पूरा विवजित करें इसको पूरा विवजित करें और इसको पूरा विवजित करें ये मतलल निच्छे कोन आता है HCF आता है या LCM इतना अपने वो अपने को कोशन देगा वह बड़ी से बड़ी संख्या कोन सी है जिससे 528 756 तथा 1008 पूरंत है विवाजिया हो मतलब पूरे-पूरे कटते हूँ तो पूरा-पूरा कौन काटता है HCF काटता है और पूरा-पूरा कटता कौन है वो LCM काटता है इतना अपने को ध्यान होना चाहिए नहीं तो कोशन हमारा गलत हो जाएगा आगे दिखते है अब करने का तरीका मैंने आपको क्या बताया था कि SF कैसे निकालते है minimum difference अब इन दोनों का minimum difference निकालों तो कितना हैगा 756 सबस्ट्रेक किया 528 तो कितना बचा 8 ये कितना बचा 2 ये कितना बचा 2 तो हमारा difference कितना है 2028 student अब चेक करेंगे कि 228 इसका HCF है तो यहां तो option में 228 है ही नहीं वैसे भी अगर मालनो 228 होता तो अपने चेक करने का तरीका देखते है कोई संक्या देखते है कि किसमें 228 का divide नहीं पुरा पुरा हो रहा तो उससे भी चेक कर लेते कि 228 हमारा HCF नहीं है तो अब क्या होगा इससे छोटा होगा अब break करना start कर दो पहला break ही है 2 into 140 अब देखो 2 भी नहीं है 140 भी नहीं है 14 भी नहीं है तो अब चेक करने का और break करेंगा आब break करने के तरीके देखिए 36, 12, 18, 72 तो अबने और break करते है 2 into 2 into यह कितना है 57 अगर आपको 114 मी मिल जाता है तो 114 को चेक करेंगे कि यह पूरे-पूरे डिवाइड करता है या नहीं अगर एक में भी डिवाइड नहीं करता तो वो cancel हो जाएगा अब क्या हुआ 4 into 57 लिख सकते हैं इसको 57 अब देखो 4 into 57 भी नहीं है तो चेक करेंगे क्या हुआ और डिवाइड करेंगे 4 into 3 into 19 तो यह कितना है 12 into 12 into 19 अब 12 तो है इसके अंतर 19 देखते हैं पहली बाद तो 90 है नहीं क्योंकि 90 को अगर break भी नहीं करते है क्यों 91 क्या है प्राइम निंबर है अगर 90 को डिवाइड करता हूँ तो यह जाएगा नहीं पूरा पूरा तो आखीर है कुन गया 12 12 से डिवाइड करके देख लो 12 चोक है 48 कितने बचे 6 फॉल 4 12 चोक है 48 चुमालिस पे गया 12 चीका 72 और कितने बचे 3 12 चोक है 36 चीका 63 पर गया 12 चोक है 96 यह 8 यह कितना बचे 6 चार बचे 6 चोक है 48 यह 84 पर गया तो इतना देखो कि 12 हमारा क्या वह है है आगे चेक करते हैं वह सबसे चोटी संक्या कौन सी है जिसमें 145, 216 वे 432 पूरंते हैं विवाजियों मतलल ऐसी कोई संक्या डोडनी है जो इन सभी को पूरा-पूरा डिवाइड करें तो डिवाइड करने का तरीका है वो ही है HCF निकालेंगे अपने 216 वे 145 का minimum difference निकालेंगे तो कितना है 72 तो कितना है 72 minimum difference हमारा HCF हो भी सकता है नहीं भी हो सकता तो चेक करने का वही तरीका है कि अपने क्या करेंगे डिवाइड करके देखेंगे तो डिवाइड करके देखा मैंने अब देखो 72 इसके अंतर है तो अपने डिवाइड करने का क्रिस्क लेंगे देखते हैं अगर एक में भी चला जाता है तो वह HCF होगा यदि एक में भी नहीं गया एक में अपने एक पहले उप्शन से देख लेंगे कि यदि पहले में गया चला डिवाइड पूरा पूरा तो वह उसका HCF होगा अगर नहीं किया तो वह उसका HCF नहीं होगा तो 72 दूना कितने होते हैं 145, 216 तो ये कितने बे गया 72 अपने डिवाइड करके देखते हैं 72 दिया 216, 432 कितने बे गया 72 चिक है 432, ये पूरा पूरा गया तो आंसर हमारा क्या हुआ 72, अगर by the way, अगर 72 नहीं जाता ब्रेक करते 2 into 63 अब इस कांसर 63 भी है 63 में भी सभी का डिवाइड रिजाल जाएगा लेकिन HCF की definition क्या कहती है student, कि highest होना चाहिए और common होना चाहिए और factor होना चाहिए बताओ, 36 और 72 में बढ़ा कोन है 72 बढ़ा है, तो अंसर हमारा क्या हुआ 72 इसलिए मैंने 72 को टिक किया 36 भी सकांसर पोसीवल है लेकिन अगर दोनों इक अठे दी है तो आपने आंसर बहातर लगाएगा कि 72 पूरी प्रोपर्टी सेटिसवाइड करता है HCF की हाईजेस्ट होता है, common होता है मुल्ट फेक्ट होता है, अगे रिखते है इसका LCM बताओ, तो 2 की पावर 3 को स्वलब करता हूं तो कितना हैगा, 8, 2 की पावर को स्वलब करता हूं तो चार, अगर इसका LCM निकालना है तो इसका LCM कितना हैगा, 8, मैंने आपको बताया था कैसे निकालते हैं, और मैंने आपको लास्ट टुनिट में भी बताया था यदि अधार सेम हो तो जिसकी घात ज्यादा होगी वो हमारा क्या होगा LCM तो LCM कितना है आठ दो की पावर तीन हमारा क्या होगा LCM अगर एक तरीका तो यह चेक है इसको उपन करके अपने LCM निकालेंगे और दूसरा तरीका क्या है यदि अधार समान है और जिसकी पावर जादा है दो की पावर तीन है दो की पावर दो है जादा कौन सी है दो की पावर तीन तो हमारा LCM क्या हुआ दो की पावर तीन कितना है आठ और आठ यह अपने LCM निकाला था ठीक है यह दो की पावर तीन, दो की पावर पांच, दो की पावर साथ दे रखा है, तो LCM कितना होगा, दो की पावर साथ, और HCF की बात करते हैं, तो HCM में कैसा कॉंसेप्ट चलते हैं, दो की पावर तीन, दो की पावर चार, तो दो की पावर दो, इसमें जो छोटा नंबर होता है इसमें तो बड़ी पावर लेते हैं, इसमें छोटी पावर लेते हैं, तो इसका अंसर कितना हैगा, दो की पावर, दो, बस इतना डिफ्रेंस है, HCF और SM, क्योंकि ये डिवाइड करता है, यदि बड़ी रखम ले लेंगे, तो डिवाइड नहीं होगा, यदि छोटी नंबर का HCF क्या होगा, अब HCF निकालने का तरीका देखो, अब देखो, यहाँ तीन नंबर है अपने बस, दो की त्री, दो की स्केर, और तीन की स्केर, तीनों अगर यदि अधार समान होता है, फिर तो अपने concept लगा लेते हैं, लास्ट वाला, जिसकी पावर कम है, वो लेते हैं लेकिन यहाँ तो अधार चेंज है, तो करने का तरीका देखो, आठ, चार और नो, यह कहता है तीन संख्या है, आठ, चार, नो, तीनों का HCF कितना होगा, तो वही अपना concept, minimum difference निकालो, minimum difference निकाला, तो minimum difference निकाला कितना आता है, इन दोनों का difference निकाला तो चार आया, अपन मैंने आपको कहा था कि नजदीक वाली संख्या चाहिए अपने को नजदीक वाली संख्या आठ और 9 का डिफरेंस निकला तो कितना है एक अब एक अपने को पता है कि एक में तो सभी नंबर्स का डिवाइड चला जाता है तो हमारा LCF कितना हुआ एक यदि आप इन दोनों का वो लेना चाहते हो डिफरेंस तो इन दोनों से भी हो जाएगा यदि मैं 4 लेता हूं तो मैं क्या करूंगा 4 का डिवाइड करके देखता हूं यह सभी में चला जाता है तो LCF होगा लेकिन 9 में 4 का डिवाइड नहीं जाएगा तो 9 हमारा LCF नहीं हुगा तो हम इसको ब्रेक करेंगे 2 into 2 में अब 2 का चेक करता हूं दो का फिर 9 में नहीं जाएगा तो फिर इसको ब्रेक करेंगे 1 into 2 into 2 में अब 1 का डिवाइड देखते हैं वापस वही बात आगी एक क्या हुआ हमारा HCF अगला कोशन देखते हैं कहता है कि A की स्केर B की 4 तो इस परकार एक तो पहले इपने LCM भी निकालेंगे इसके अंदर और एक HCF भी निकालेंगे लसीन क्या होता है बड़ी से बड़ी A की स्केर A की 4 a کی 8 b کی 4 b کی 3 b کی 6 c کی 6 c کی 8 c کی 8 मैंने का था lcm में तो बड़ी र Diamond लेते है लेकिन chcp में क्या लेते हैं छोटी लेते है तो a کی square b کی 3 और c की square तो हमारा cf क्या होगा a की square b کی 3 और c की square आके बढ़ते हैं कहता है कि 12 की power 15 हैं और 18 की power 16 का HCF क्या होगा तो वही question है check करने का मैंने आपको LC में भी बताया था अब 12 को अपने break करेंगे 12 की power 15 खोलना तो बहुत बड़ी बात होगी अगर 12 की 3 खोलते हैं तो भी बहुत बड़ी बात होती है अपने को 3 तक तो पता है 2728 आएगा शाहिद लेकिन 12 की power 4 करेंगे वह open करना काफ़ी tough हो जाता है लेकिन इसको करने का तरीका क्या होगा अपने इसको break करेंगे छोटी-छोटी polynomial में तो मैंने 12 को ऐसे डिवाइड कर लिया दो इन्टू दो दो दूने 4 चारती है 12 की power 15 इसी प्रकार मैंने 18 को break किया 2 इन्टू 3 16 अब मैं इसको लिए सकता हूँ 2 की power इन्टू 2 इन्टू 3 15 अगर इसको खोलेंगे तो चारती है वापस की आज़ेगा 12 वह तो अपने understanding होती है अपने कैसे लिखेंगे कैसा question वह अपने इसे answer कैसा मांगता है तो 3 की square इन्टू 2 16 अब गात और अधार का एक rule होता है जो आपको मैं अगली unit में जब ये unit पूरे होगे तो बताऊँगा यदि किसी की आधार पूरे whole bracket पे आधार मतलग पावर एक बनी हुए है तो इसको मतलग आधारों में divide कर सकते हैं तो जैसे मैं इसको divide करना चाहूँ तो 2 की power 15 इन्टू 3 की power 15 आगे एक संख्या ओ रहे हैं 3 की square इन्टू 16 दो की 16 तो ये कितनी होगी 2 की 30 इन्टू 3 की 15 तो 3 की 32 ये कितन हैं तो में आधार समान तो चोती power वाले ये यहां 2 की power 30 है यहां 2 की power कितनी है 16 तो 2 की power 16 चाहिए अपने इसको चोथी वीडियो में अपने सारे question ही करेंगे जितने भी exam में आयों है और एक बात और है मैंने एक facebook page बनाया हुआ है DSSB के नाम से DSSB के नाम से मैं यहां बता देता हूं DSSB PRT TZT and PZT इस page पर मैं unit करा हुआ इसके बाद मैं इसके question आपको वहां दूँगा करने के लिए आप वहां कर सकते हैं और आप नीचे बता दीजिए comment में कि यह answer इसका answer नहीं हुआ तो मैं आपको नीचे comment में इसका answer भी बता दूँगा इस page को please like कीजिए और ज्यादा से ज्यादा share कीजिए जैसे आपने मेरे channel को काफी सराह है उसी पर कर इस page को भी आप काफी सराह हैं आगे दिखते हैं fraction की बात आती है यदि fraction की बात आती है तो LCM और HCM बिलकुल same है कोई difference नहीं है fraction में क्या होता है उपर थे क्यों होता है denominator को नीचे होता है numerator मतला उपर होता है अन्श नीचे होता हर यदि अपने को दे रख है LCM तो fraction के उपर वाले भाग का करेंगे LCM और जो नीचे वाला भाग रह गया मतलल नीचे वाला भाग कौन सा है? नियूमिनेटर या हर तो उसका करेंगे HCF यदि कोशन में LCM दे रख है यदि कोशन में क्या दे रख है? LCM तो उपर वाले का तो करेंगे LCM नीचे वाले का करेंगे HCM यदि कोशन में दे रख है कि LCF निकालो तो उपर वाले का करेंगे जिसका दे रख है जो दे रख है उसको उपर रखेंगे तो उपर क्या रखेंगे? LCF तो करते हैं आईए देखते हैं कुछ कोशन करते हैं कहता है कि 18, 12 और 6 का क्या करेंगे अपने HCF, HCF निकालने का तरीका, minimum difference निकालो बगए student, minimum difference कितना है या 6, अब 6 हमारा HCF होगा या 6 से छोटा तो 6 में 6 का divide पूरा जाता है, 6 में 12 का पूरा जाता है, 6 में 18 का पूरा जाता है तो हमारा HCF कितना है student, 6 आया, अब निच्छे वाले का क्या करना है अपने को, LCM, 35, 7 साथ, I think, यहां मैंने mistake कर दी, यहां 25 लिख लो, यह दोनों, चलो, कोई बात नहीं, अपने को, तो कोशन करना है तो क्या करेंगे, 7, 35, 35 का अपने क्या करेंगे, LCM निकल लेंगे, तो LCM निकल लेंगे, तो पहले किस पर जाएगा, यह, 5 पर जाएगा, 7, 7, 7 फिर 7 पर गया, 1, 1, 1, तो कितना है, 5, 7, 35, हमारा LCM कितना है, 35, तो आंसर कितना है, 6 बटे, 35 आगे टाइप नंबर फॉर देखिए कहता है कि वैं सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी जिसमें 99, 147 वैं 1011 को भाग देने पर क्या रहता है कि प्रतेक स्तीती में 3 शेशवल रहता है यह मैंने आपको शेशवल पहले भी सबसे रहते हैं वो LCM के थे और यह HCF के अब डिफ्रेंस कैसे निकालना है वहाँ दिया होता है वैं चोटी से चोटी संख्या कौन सी होगी जो दीगी संख्याओं से पूरंते विवाजित होती है यहाँ होती है वैं बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी होगी जो दीगी संख्याओं को पूरंते विवाजित करती है वहाँ वो होती है यहाँ यह करती है इतना ध्यान रखिये तो ठीक है कहता है कि वैं चोटी से चोटी संख्या कौन सी होगी जिससे 99, 147 को भाग देने पर कहता है कोई संख्या है कहता है जिसमे 99 से भाग देने पर 3 बचे 147 से भाग देने पर 3 बचे रिमाइंडर और 111 को भाग देने तो कितना बचे 3 बचे तो अपने को संख्या निकाल लिए है तो अपने करेंगे इसका तरीका क्या करेंगे, एक तरीका होता है, छोटी चे ट्रिक देख लो, कहता है कि जो शेशवल है, एक्चुली यह संख्य हैं नहीं जिनका आप LCF निकालेंगे, संख्या अपने कैसे बनाएंगे, रिमाइंडर को इन में से गठा देंगे, रिमाइंडर कितना है, तो तीन को परतेक में से सब्स्ट्रेक करेंगे, तब संख्या मिलेंगे, उन संख्याओं का अपने LCF निकालेंगे, 96, 144, यह कितना है, 1008, अब कहता है अपने पासे यह तीन संख्या हैं, इन तीन नंबर्स का अपने को LCF निकालने हैं, और LCF निकालने का तरीका आपको पता है क्या निकालते हैं, इन दोनों का minimum difference निकालेंगे, जो near hood संख्याओं है, तो 96 और 144 सबसे नजदीक है, तो उनका difference निकाला तो कितना है, student, 48 आया, 48 आया, अब 40 चेक करने का तरीका है, कि हमारा जो LCF 48 है, य डिवाइड करके देखेंगे, अगर 96 में डिवाइड करता हूँ, अगर 1 में बी डिवाइड चला जाता है, तो हमारा क्या होगा? HCF होगा, 96 की बात करता हूँ, तो 48 96 को 2 पर पूरा पूरा डिवाइड करता है, 48 144 को 3 पर पूरा पूरा डिवाइड करता है, 48 introduce 不 Ratقي under 20 साफि 96 तो हो नहीं सकता क्योंकि बढ़ा है उसके बाद 54 भी नहीं हो सकता ये भी बढ़ा है और 30 मालो 30 कर भी सकते हैं मालो 48 नहीं हो हमासे तो इसको break करेंगे तो break में कभी भी 30 नहीं आएगा student ये 24 आया ये कितना अच्छी आया ये 16 इंटो 3 आया ये 24 इंटो 2 आया तो कभी भी 30 नहीं हो तो इस वैसे ही कट गया है तो हमारा नहीं कितना वह अटालिस चेक रिमाइंडर को पहले क्या गटाएंगे इन संख्याओं में से गटाएंगे फिर जो संख्या मिलेंगी उनका अपने क्या निकालनेंगे है सेम की सेम वही बात इन दोनों question में है कहता है वह सबसे 1445 में डिवाइड करते है नंबर का तो रिमाइंडर कितना है पांच कहता है वो संख्या बताईए अपने क्या करेंगे पिछली संख्या में अपने पिछले question में क्या बताया था कि रिमाइंडर को पहले सबस्ट्रेक करेंगे फिर संख्या बनती है वही बात है वहां तो उस चीज़ कि 756 और 1440 इन दोनों संख्याओं को क्या निकालना है HCF निकालना है तो वही बात है अपने क्या करेंगे HCF का minimum difference निकालेंगे student पहले सबसे पहले minimum difference निकाला तो कितना है था student चार ये कितना बचा तेरह आठ ये कितना बचा तो हमारा difference कितना है एक student 684 अपने चेक करेंगे 684 हमारा answer है या नहीं अब 684 तो इसमें से कोई नहीं तो अपने क्या करेंगे break करना start करतेंगे अब दूसरी बात है 756 में 684 का पूरा पूरे divination जिंदगी भर नहीं जा सकता तो break तो करना पड़ेगा तो break किया आप break कैसे करेंगे या तो 1836 बातर है उस तरह से break करेंगे अपने तो पहला break किया यह 684 ता तीन यह कितने पर गया तीन चार दो नहीं गया क्योंगी 322 नहीं है मालो आपको लगता है 322 कोई नहीं वाला आंसर हो सकता है तो क्या करेंगे 758 में 322 का डिवाइड करेंगे तो 322 नहीं कितने होते है चेंसो चुरासी और तीन गुना करूं तो कितने होंगे वो 900 सम्थिंग हो जाएंगे लेकिन उपर चला गया तो यह भी हमारा 171 लेकिन 171 पे नहीं है और डिवाइड करेंगे कितने हिए 3 कटेंगे के 2 पर तो कटे का नहीं यह 4 पहले से हुआ तो यह डिवाइड किया कितने पर पांच, साथ तो कितना है बारा इंटू फिफ्टी सेवन अब बारा हमारा आंसर नहीं है तो फिफ्टी सेवन चेक कर सकते है फिफ्टी सेवन चेक कर सकते है तो फिफ्टी सेवन में नहीं जाएगा तो इसको और ब्रेक करेंगे कितने में तीन में करेंगे तो कितना है उननिस ये कितना है 36 इन्टू 19 और उननिस प्राइम नमबर है इसको और ज़्यादा ब्रेक नहीं कर सकते तो लास्ट हमारा आंसर क्या हुआ 36 तो 36 हमारे पास पढ़ा है 36 को चेक कर लो तो पूरा पूरा डिवाइड जाएगा उसके बाद कहता है कि वैस सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी जिसमें 170, 247 वैस 772 में भाग देने पर प्रतेक स्थिती में समान शेश्वल प्राप्त होता है अब समान होता है अपने को तो पता है नहीं पहले में तो 3 बताया था दूसरे में उसने बताया 2, 5 यहाँ बता दिया समान बचता है लेकिन बताया नहीं कितना है तो अपने करने का तरीका क्या होगा दूसरी संख्या में से पहली संख्या कटाएंगे तीसरी संक्या में से दूसरी संक्या कटाएंगे मतलब सबस्ट्रेक करेंगे फिर तीसरी संक्या में से तीसरी संक्या में से पहली संक्या सबस्ट्रेक करेंगे दूसरी में से पहली करेंगे तीसरी में से दूसरी करेंगे और तीसरी में से पहली करेंगे तो हमारे पास तीन नंबर आ जाएंगे, उनका अपने क्या निकालेंगे student? उनका निकालेंगे अपने hcf, अगर इन दोनों का difference लेता हो तो कितना है? 17, इन दोनों का difference लेता हो student तो कितना है? 595, अपने पास तीन संख्यां आगे, 70, 525, 595, अब कोशन उठता है कि अपने को h स्ट्रेट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् के तीनों में कि ये पूरा-पूरा डिवाइड काड़ता है ये नहीं तो मैंने चेक किया सत्तर को इसमें सत्तर डिवाइड गया इसमें सत्तर गया इसमें तो चला गया लेकिन इन दोनों में नहीं जा रहा तो सत्तर हमारा आंसर नहीं हुआ तो आगे सत्तर को डिवाइड किय और ज़्यादा ब्रेक किया सतर को ब्रेक किया 2 इंटू 35 कितने में? 35 में तो 2 तो है नहीं इतना पता है 2 का तो आंसर नहीं होगा जाएगा क्या हमारा? 35 अगर 35 का डिवाइड करता हूँ तो 35 दुना कितने होते हैं? संतर अगर 35 को यहाँ डिवाइड करता हूँ तो 525 में डिवाइड करके देख लो 35 जाता है या नहीं? 35 एकम 35 कितने मज़े 17 35 पंज़े 17 तो 15 पर डिवाइड किया इसे पर गर 595 में जाएगा तो हमारा आंसर क्या होगा? 35 अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए जो नए देख रहे हैं और प्लीज आप कमेंट और लाइक जुरूर कीजिए क्योंकि आपके कमेंट और लाइक हमारे लिए मोटिवेट का काम करते हैं दूसरी बात मैंने एक पेज बनाया है आपको मैंने पहले भी बता दिये डिट रिप्लेस भी उसका लिंक मैं नीचे प्रवाइड करा दूँआ ताकि आपको पूरी-पूरी हेल्प हो जाए धन्यवाद